हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरे YouTube channel simple happy life में। फ्रेंड्स, जैसे आप देख पा रहे हो, हम लोग आज निकल पड़े हैं, कहीं जा रहे हैं। तो आपको बता दूं, हम लोग आज जा रहे हैं sodepur girja sai baba के मंदिर। तो आज वो काफ़ी दिनों से सोच रहे थे जाएंगे जाएंगे, लेकिन फाइनली आज छुट्टी था सबका ही, उसके पापा का और मामी का भी आज ज़्यादा मतलब काम नहीं था, तो इसीलिए सभी मिलकर ठीक किए कि आज जाना है मंदिर में थोड़ा दर्शन के लिए। तो और नए साल का शुरुआत भी हो गया, तो नए साल का शुरुआत जो है भगवान के आशीर्वाद के साथ ही शुरुआत किया जाए, तो इसीलिए हम लोग बच्चों को साथ लेकर निकल पड़े हैं। तो हम लोग को पूजा देना है, तो इसीलिए
रास्ते से ही मिठाई और लड्डू भी ले लिए थे। और आप अगर नहीं भी ले तो कोई बात नहीं, मंदिर में जब उतरिएगा तो वहीं पर गेट के सामने ही बहुत सारा छोटा बड़ा दुकान है, वहाँ पूजा का सामग्री सब कुछ मिल जाएगा। तो हम लोग वहीं से फूल और माला भी ले लिए और लेने के बाद हम लोग मंदिर के अंदर जा रहे हैं।
देखिए कितना अच्छा सजावट है मंदिर का, बहुत चारों तरफ एकदम सजाया गया है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप वीडियो में देख पा रहे थे चारों तरफ किस तरह एकदम लाइटिंग से पूरा सजावट किया गया है चारों तरफ, और बहुत ही ज़्यादा भीड़ भी है आज। और मंदिर के अंदर फंक्शन भी हो रहा था, तो इसीलिए हम लोग अंदर गए तो एक साइड में ही हम लोग बैठ गए क्योंकि भीड़ ज़्यादा था। क्योंकि अभी शाम का टाइम है और अंदर आरती चल रहा है भगवान जी का, तो इसीलिए अभी पूजा अभी शुरुआत नहीं हुआ है, तो इसी के कारण लाइन देखकर बच्चों को लेकर थोड़ा साइड में हम लोग बैठ गए हैं। तो बच्चे वहाँ बहुत इंजॉय कर रहे हैं, तो वहीं पर हम लोग थोड़ा फ़ोटो शूट वीडियो करने लगे बैठ के। तो आप अगर यहाँ आना चाहते हैं तो शियालदा से आप ट्रेन पकड़ कर आ सकते हैं सोदपुर स्टेशन में उतर कर, तो वहाँ से बीटी रोड होकर आप ऑटो भी ले सकते हैं या आप पैदल भी आ सकते हैं। 15 से 20 मिनट लगेगा। और आपको डायरेक्ट आना है sodepur girja मोड़, तो वहीं पर आपको मंदिर दिखाई देगा। और आप बीटी रोड से अगर आना चाहते हैं तो बस भी ऑटो भी अवेलेबल है, कहीं से भी आइए, बस sodepur girja में ही आपको उतरना है। तो बहुत इजी, मतलब रास्ता बहुत इजी है। तो हम लोग ऑटो पकड़ के आ गए हैं क्योंकि बच्चों को साथ लेकर आना था, तो इसीलिए। और ठंड का मौसम है, ज़्यादा ठंड भी है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और जैसे देख पा रहे हैं कि चारों तरफ आज बहुत ज़्यादा भीड़ है और भगवान के दरबार में सभी आज अपने
मुराद लेकर आए हैं कि बाबा के पास अगर मुराद लेके जाएंगे तो सभी का मुराद पूरा होगा। तो हम भी आए हैं आज बाबा के पास भगवान जी के दर्शन के लिए। तो ज़्यादा भीड़ है तो बहुत देर तक हम लोग नहीं रुके क्योंकि बच्चे भी थे, तो इसीलिए हम लोग दूर से ही दर्शन कर पाए। तो आपको भी दूर से ही दर्शन करना होगा हमारे वीडियो में, तो कोई बात नहीं। आपको बाहर का लाइटिंग और बाहर का सजावट आपको दिखाते, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। चारों तरफ एकदम रंग बिरंगी लाइटिंग किया गया है और चारों तरफ बहुत ही सुंदर लग रहा है। और सभी मतलब अपने अपने कोई सेल्फी उठा रहा है कोई, और इधर देखिए कितना लंबा लाइन भी लगा हुआ है। तो आज बहुत ही अच्छा लग रहा है, एकदम मन खुश हो गया। आज शाम को सभी मिलकर जब गए दर्शन के लिए, सोचे नहीं थे कि इतना ज़्यादा भीड़ होगा, लेकिन कोई बात नहीं। तो हम लोग बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छे से आज दर्शन कर पाए और अच्छा भी लगा। तो फाइनली हम लोग बच्चों को लेकर निकल पड़े हैं अभी घर के ओर, धीरे धीरे जा रहे हैं। और आज का वीडियो अगर आपको गाइस अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप न्यू है मेरे यूट्यूब चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और भी नए नए और अच्छे वीडियो पाने के लिए। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लग रहा है आपको हमारा वीडियो। अगर अच्छा लगे तो, क्योंकि आपका कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और तो देखिए हम लोग बच्चे सब जा रहे हैं धीरे धीरे हाथ पकड़ के, क्योंकि भीड़ ज़्यादा है तो एक दूसरे का हाथ पकड़ा दिए थे हम लोग। तो अभी जा रहे हैं घर के ओर। और बाहर भी मेला लगा हुआ है, तो मेले में बहुत सारा सामान, मतलब मेला में जैसे रहता है गुपचुप, पानीपुरी, तो इधर बैलून, तो इधर सजावट के मतलब सामान हो, सब कुछ लगा हुआ है। बहुत सारा दुकान लगा हुआ है बाहर, मेला पूरा बैठा हुआ है गेट के सामने ही। तो
बच्चों को साथ लेकर हम लोग निकल पड़े घर की ओर, क्योंकि रात भी हो रहा था और ठंड भी बढ़ रहा था ज़्यादा। तो घर के सामने आकर उन लोगों को थोड़ा पानी पूरी खाने को मन किया तो वो लोग पानी पूरी खाने लगा, तो हम भी पानी पूरी खा लिए साथ में ही। तो जैसा भी हो, लेकिन आज का शाम बहुत ही हम लोग एंजॉय किए और बहुत ही अच्छा लगा और बहुत मज़े, बच्चे भी बहुत ही एंजॉय किए।